क्लास आप सब चीक हैं स्टडी भी कर रहे हैं तो नर्स्टी क्लास आज हमारा टीर ओफ पेट का टॉपिक है बर्ड्स आप सब को बर्ड्स अच्छे लगते हैं आपको पता ना दुनिया में बर्ड्स भी हैं एनिमल्स भी हैं इंसेक्ट्स भी हैं और हम हम लोग भी हैं तो आज हम बिटा पढ़ेंगे बर्ड्स के बारे में तो बर्ड्स के बारे में आपको ये चीज़ बता दू कि बर्ड्स के फीडर्स होते हैं फीडर्स कहते हैं इनके परों को ये देखें फीदर्स क Chryतएं के इनके परों को पजैसे आला अधे आला ने हमें दो हात ही इसे तरह आपको दो फीडर्स की गाणा वजह यह लोग स्कंदी और बइसके दो पाऊं होती है ये देखी एए बर्स के दो पाऊं होते हैं और जिनके चारHHH पाउं होते है इन्हें इने मल Shortly इह देखी यहां पे पिजह हैं पिजन के भी 2 पाउं बर्ड के पास साव कर सकते हैं इंगल पिजन स्पेरो ओल त् curved पिजन क्रोड के धिंद Caitlin दो है हमारे पास एक ये Black और Gray color में और एक यहां पे White color में ठीक है अब आपने ये बात याद रखे हैं कि Birds के पास Featers होती है जैसे हमारे हाथ होते हैं तो Birds के Featers होती है इनकी Beak होती है, Beak कहते हैं, चोंच को जिससे ये दाना खाते हैं और इनके दो पाउ होते हैं इनकी body heavy नहीं होती, जिसकी वज़े से ये आसमान में बहुत असानी से fly कर लेते हैं अब हम पढ़ेंगे flightless birds अब हम पढ़ते है flightless birds, ठीकम flightless birds होती है जो आसमान में fly नहीं कर सकते, वो बिल्कुल भी नहीं उर सकते क्योंकि उनकी बॉड़ी जो होती है वो हैवी होती है जिनकी बॉड़ी लाइट होती है वो आसमान में फ्लाइ कर लेती है जिनकी बॉड़ी हैवी होती है वो आसमान में फ्लाइ नहीं कर सकती लेकिन फीदर्स इनके भी होती है यह swan है, swan, ठीक है, इसके भी feeders हैं, लेकिन इसकी body heavy है, जिसकी वज़ा से यह fly नहीं कर सकती है, this is penguin, penguin बरफ में भी रहती है, और penguin को swimming करना भी अच्छा लगता है, इसी तरह duck, swan और penguin, intino को swimming करना अच्छा लगता है, और यह जमीन पे भी रहती है, यह penguin, penguin white और black color में होता है, इसके भी feeders होते हैं, लेकिन यह fly नहीं कर सकता है, because he has heavy body, this is duck, duck की देखें बीक भी है, दो feeders भी है, और दो ही इसके पाउँ है, और यह nursery class कीवी है, कीवी की long beak है, long, لم्बी, لم्बी वाली बीक है, जिससे यह दाना खाती है, इसके भी feeders है, पर इसकी body भी heavy है, so that's why he can't fly this is ostrich, ostrich आपने पढ़ा हो है न, ostrich की long neck होती है, और इसकी long legs होती है, ostrich के feeders भी बड़े बड़े होती है, यह भी sky में fly नहीं कर सकती, यह है flightless birds, और जो मैंने आपको पहले page दिखाया था, यहाँ पे है birds, इनकी body heavy नहीं होती, जिसकी वज़ा से यह fly कर लेती है, और heavy होती है, तो यह fly नहीं कर सकते, ठीक है, आपने इस topic को बहुत अच्छे से revise करना है, तो इंशालला बहुत अच्छा आपको lesson learn हो जाएगा, अल्ला हाफिस